जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Manas Jyotish Gyan में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। एक समस्याएं अगर समाज में देखा जाए तो बहुत देखने को मिली है कि किस, किस प्रकार की मिथ्या कलंक। आज की परिस्थिति ये हो गई है कि लोग अपने दुख से दुखी नहीं हैं बल्कि दूसरे के सुख से दुखी हैं। और ऐसी परिस्थिति में अगर आप अच्छा कर रहे हैं या अच्छा कर रही हैं तो आपको पीछे कैसे खींचा जाए उसके लिए अनेक प्रकार का प्रयास करते हैं। आपको भी नहीं पता कि आपके पीछे कितने गुप्त शत्रु लगे रहते हैं। वो हमेशा किसी भी प्रकार का साम दाम दंड भेद कुछ भी अपना करके सिर्फ आपको पीछे खींचना चाहते हैं। और इसी में एक बहुत बड़ा विषय तैयार होता है, मिथ्या कलंक। वो क्या करेंगे, आपने नहीं किया है लेकिन षड्यंत्र करके आपको मिथ्या कलंक में, झूठे बातों में, झूठा आरोप आप पर, मिथ्या आरोप जिसको कह सकते हैं, झूठा कलंक जिसको कहते हैं, वो लगाते हैं। और कई लोग इस परिस्थिति से बाहर निकल आते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने अपने जीवन में देखा कि कई लोग तो सुसाइड इत्यादि कर लेते हैं कि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है, बेचारे इतना प्रताड़ित होते हैं, मानसिक प्रताड़ना इतनी झेलनी पड़ती है कि वो कहीं ना कहीं गलत कदम उठा लेते हैं। इस कलंक के कारण कई लोगों की नौकरियां चली जाती है, कई लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, कई लोगों का परिवार बिखर जाता है। ये बहुत सारी जो परिस्थिति है वो जो मिथ्या आरोप, मिथ्या कलंक की अगर बात की जाए तो देखने को प्राप्त होती है। इस पर बहुत सारे लोगों का कमेंट आया, बहुत सारे लोगों ने कहा, तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं इस विषय पर चर्चा करना महत्वपूर्ण है। काफी रिसर्च के बाद ज्योतिषीय क्या कारण हो सकते हैं मिथ्या आरोप के, मिथ्या कलंक के, और क्या उपाय करना चाहिए, इन दोनों चीजों पर काम किया गया। ध्यान रखिए, अपनी जन्म कुंडली को देखिए या अपने जन्म कुंडली को अगर ऐसी परिस्थिति आपके जीवन में चल रही है तो किसी अच्छे मार्गदर्शक से जरूर दिखाइए। यदि जन्म कुंडली में आपका जो दशम भाव का स्वामी है, जिसको हम नौकरी का स्वामी कहते हैं, वो जाकर के लग्न में पापग्रह के साथ बैठ जाए, कोई भी पापग्रह हो उसके साथ जाकर के जन्म कुंडली के लग्न में बैठ जाए और जन्म लग्नेश और जन्म लग्न शुभ प्रभाव से वंचित हो, यानी किसी भी प्रकार के शुभ ग्रह की दृष्टि जन्म लग्नेश पर या जन्म लग्न पर ना हो, तो जब भी ऐसी परिस्थिति में दशम भाव के स्वामी की दशा अंतर्दशा आएगी या जिस पापक ग्रह के साथ वो बैठा है उसकी दशा अंतर्दशा आएगी, तो ऐसी परिस्थिति में आपको मिथ्या आरोप, मिथ्या कलंक का शिकार होना पड़ेगा और उससे बहुत नुकसान होगा। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट, अगर आपकी जन्म कुंडली का जो दशमेश है वो पापक ग्रह के नवांश में जाकर के बैठ जाता है, नवांश कुंडली का निरीक्षण इसके लिए जरूरी है, पापक ग्रह के नवांश में जाकर के बैठ जाए और एकादश भाव में पापक ग्रह आकर के बैठ जाए और किसी गलत रास्ते से आपको पैसा आ रहा हो, ऐसी बहुत परिस्थितियां होती हैं कि लोग को कहीं ना कहीं से ऐसा इनकम जरूर आता है जो शायद उनके लिए बहुत सही रास्ता नहीं होता है। तो अगर इस प्रकार के प्लैनेट आपकी कुंडली में हैं और गलत मार्ग से पैसा आ रहा है तो एकादश भाव में पापग्रह गलत मार्ग से पैसा देने के लिए तैयार करता है और दशमेश के पापग्रह के साथ नवांश में होने के कारण वो आरोप, वो कलंक, वो जो रास्ता है वो छिप नहीं पाता है और ऐसे कंडीशन में मिथ्या आरोप, मिथ्या कलंक जरूर जीवन के अंदर लगता है। तीसरा महत्वपूर्ण पॉइंट, यदि दशम भाव का स्वामी जन्म कुंडली के अष्टम भाव में आकर के बैठ जाए, अष्टमेश के साथ बैठ जाए और शुभ प्रभाव से वंचित हो जाए, यानी किसी शुभ ग्रह की दृष्टि इत्यादि उस पर ना पड़े, तो ऐसी परिस्थिति में भी जब उसकी दशांतर दशा आती है तो आपको मिथ्या आरोप, मिथ्या कलंक का शिकार होना पड़ता है और ऐसे कंडीशन में गलत कदम इत्यादि तक लोग उठाते हैं। तो ये वो पॉइंट हैं जो शायद आपको कलंकों से, आरोपों से बचा करके आपके जीवन को बेहतर कर सकते हैं। अब अगर इस प्रकार की परिस्थिति हो पाए हो तो हमें क्या करना चाहिए जिसके कारण हम इस परिस्थिति से बाहर निकल सकें। सबसे पहले तो किसी प्रबुद्ध ज्योतिषी से, किसी अच्छे ज्योतिषी से, ज्योतिषी भी आजकल देखा जाए तो हर दूसरे घर में ज्योतिषी मिलता है। मैं अगर YouTube पर देखूं, अब आप लोगों की बहुत इच्छाएं रहती हैं इसलिए आकर के वीडियो तैयार करना पड़ता है, नहीं तो जिस प्रकार की परिस्थितियां मैं देखता हूं मुझे लगता नहीं है कि अब बहुत कुछ बताने लायक रहता है, क्योंकि बहुत ऐसे लोग हैं, बहुत कम नॉलेजेबल लोग हैं जो आकर के YouTube पर भी वीडियो डालते हैं या अपने आप को स्वघोषित ज्योतिषी बनाते हैं। तीन-तीन महीने का लोग कोर्स करके और कहते हैं कि हम ज्योतिषी हैं। तो किसी प्रबुद्ध ज्योतिषी से मिलकर के अपने कुंडली का पूरी तरह से निरीक्षण कराना चाहिए और उसके बाद उपाय करना चाहिए। लेकिन अगर मैं एक महत्वपूर्ण उपाय की बात करूं, श्री रामचरितमानस के अंदर एक बहुत सुंदर चौपाई है। श्री रामचरितमानस के सुंदरकांड की चौपाई है, दीन दयाल बिरदु संभारी और हरहु नाथ मम संकट भारी। दोहा नंबर 26 या 27 की चौपाई है। माता जानकी ने संदेश देकर के भेजा था भगवान राम को। इस चौपाई का नियमित रूप से 11 बार अगर पाठ किया जाए तो कलंक से हम अपने आप को बचा पाते हैं, उससे बाहर कैसे निकलना है वो मार्ग हमें प्राप्त होता है। बारह मुखी रुद्राक्ष किसी अच्छे वैदिक ब्राह्मण के माध्यम से प्रॉपर शुद्धिकरण करा करके धारण करने से हम इस मार्ग से अपने आप को बचा सकते हैं। तो ये कुछ सुंदर रास्ते हैं जिनको आप अपना सकते हैं। लेकिन फिर भी दोबारा कहना चाहूंगा, अगर ऐसी दिक्कतें जीवन में आ रही हैं या आपको लग रहा है कि कोई आपके पीछे षड्यंत्र कर रहा है, कोई आपको नुकसान पहुंचाने का प्रयास कर रहा है, तो किसी प्रबुद्ध, किसी अच्छे ज्योतिषी से बात करके उस समस्या का निराकरण करें। आज के लिए बस इतना ही। कोई और आपकी समस्या है, कुछ आपको लगता है बात करना है, तो अपना परिवार समझ करके संस्था में प्लीज कॉल कर लीजिए। जय श्री राम।